नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट का झारखंड Panchayat Chunav को लेकर एक बहुत बड़ा फैसला आया है, ऐतिहासिक फैसला। दरअसल आजसू के सांसद हैं चंद्रप्रकाश चौधरी, उन्होंने एक याचिका दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में, जो कि पिछली सुनवाई के बाद चार तारीख को एक जो है डेट रखा गया था। सुप्रीम कोर्ट से अब जाकर इस पर फैसला आया है। बहुत बड़ा अपडेट है। झारखंड में Panchayat Chunav par rok लगाने को लेकर यह याचिका दायर की गई थी और कहा गया था कि बिना ओबीसी आरक्षण के झारखंड में Panchayat Chunav नहीं कराया जाना चाहिए। इन तमाम चीजों को लेकर मैंने आपको पहले ही बताया था कि देखिए नामांकन जारी है, कुछ भी हो सकता है। अब बड़ा अपडेट अपने तमाम दर्शकों को बता दूं, सुप्रीम कोर्ट ने चंद्र प्रकाश चौधरी जो कि आजसू के सांसद हैं, उनकी याचिका को खारिज कर दिया है। यानी कि अब Panchayat Chunav बिना किसी रोक टोक के झारखंड में होने वाले हैं, कोई कहीं भी रोक नहीं है। Panchayat Chunav par rok को लेकर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है। बहुत बड़ा अपडेट है दोस्तों। झारखंड के तमाम लोग इसका इंतजार कर रहे थे और सुप्रीम कोर्ट ने तो साथ में एक टिप्पणी भी की है कि जनप्रतिनिधियों के पदों को खाली नहीं रखा जा सकता है, जितना जल्द से जल्द झारखंड सरकार Panchayat Chunav कराए। ये टिप्पणी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से की गई है। बहुत बड़ी टिप्पणी है और बहुत बड़ा अपडेट है ये इस वक्त के लिए। झारखंड सरकार ने अपना पक्ष रखा था। झारखंड सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि देखिए नामांकन जो है वो जारी है और चुनाव की तिथि की घोषणा भी हो चुकी है और ओबीसी आरक्षण के बिना जनरल तरीके से ही चुनाव कराने को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है। तो बहुत बड़ा अपडेट है। झारखंड में Panchayat Chunav पर अब कोई रोक जो है वो नहीं, नहीं रहेगी। फिलहाल के लिए इतना ही, लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड, जय झारखंड। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।